नमस्कार किसान, मैं किसान में एक चित्र के द्वारा समझाऊंगा। चित्र मैंने बहुत घटिया बनाया, मैं खुद मानता हूँ। मैं आपको बताऊंगा चमत्कार जो लिक्विड आता है उसका बेनिफिट क्या है नरमे के ऊपर। इसका एक मैं सच बताता हूँ, खतरनाक रिजल्ट है। पता है क्यों? मैं आपको समझाता हूँ। होता क्या है, जब हमारा नरमे का पौधा होता है, जब वो क्या है ऊपर की तरफ, जैसे मान लीजिए आपका नरमे पौधा चार से पाँच फीट का हो जाता है, उसमें अच्छा फाड़ उठाने लग जाता है। उसमें होता है कि नीचे से वो फाड़ उठाता भी जा रहा है, ऊपर भी फाड़ उठाता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, नीचे से ये फाड़ गिरता रहता है। जैसे ये गिरते जा रहे हैं, ऊपर नया फाड़ उठाता जा रहा है। होता क्या, हम सोचते हैं हाँ ऊपर से देख लेते हैं अच्छा फाड़ है, पर नीचे का फाड़ जो गिरता रहता है, ये जो नुकसान होता है। प्रति लड़ी अगर आपको पता हो तो छः से सात फुलगटी बनाता है, वो छः से सात कंट्रोल नहीं कर रहा। वैसे तो अगर सही वैरायटी, बढ़िया वैरायटी तो वो आठ से नौ टिंडे तक उठा लेता है, पर वो आठ से नौ कंट्रोल नहीं कर पाता। तो यही दिक्कत होती है। ये जो दिक्कत है, इसी दिक्कत को ये सही करता है। ये सही कैसे करता है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये क्या करता है, जैसे आपका क्या पौधे की दिक्कत क्या आती है, पौधे से पौधा क्या ऊपर के तरफ जब सर्वाइव ज़्यादा करता है तो नीचे का फाड़ कंट्रोल नहीं कर रहा, क्योंकि एक पौधा जितनी को पौधे को पोषक तत्व मिल रहे हैं वो ऊपर की तरफ लगा रहा है बढ़ने में और नया फाड़ उठाने में। वो पीछे का जो फाड़ उसने उठाया वो उससे टिंडा बनाने में इतना ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पा रहा है। होता क्या, जब चमत्कार दवाई का हम स्प्रे करते, चमत्कार दवाई का स्प्रे होता है जब चार से चार एक फीट हाइट हो, चार फीट से ज़्यादा ही होनी चाहिए, इससे कम ना हो, क्यों कम हाइट ही होती है। होता क्या है कि वो स्प्रे करने के बाद नरमे की हाइट थोड़ी सी बढ़नी धीमी हो जाती है, सात से आठ दिन के लिए कम से कम, वैसे आठ से बारह दिन तक चला जाता है। उतने दिन करता क्या, पौधा ऊपर तरफ विकास नहीं करता, नीचे की तरफ जित, जितना उसने फाड़ उठाया वो सारा का सारा वो कंट्रोल करता है। जितना गुड़ चुका वो तो अलग बात है, फिर नीचे की तरफ क्या है, साइड की तरफ सर्वाइव करने लग जाता है। जैसे यहाँ पर मान लीजिए चार फुल गटिया इसने उठा रखी, ये साइड की तरफ सर्वाइव करने जाता है और यहाँ का जो फाड़ है वो कंट्रोल करने लग जाता है। नया फाड़ है जो उठाएगा वो ऐसा नहीं कि ऊपर की तरफ नहीं बढ़ेगा, ऐसा नहीं कि नीचे की तरफ नहीं बढ़ेगा, ऊपर की तरफ नहीं बढ़ेगा, सिर्फ साइड की तरफ बढ़ेगा, नीचे की तरफ यहाँ बढ़ने लग जाएगा। यहाँ पर क्या है, जहाँ पर पाँच पाँच ही टिंडे या फुलगटी बनाई थी उसने, वो आगे की तरफ दो तीन और बढ़ाएगा और जितनी है वो सारी कंट्रोल करेगा। ये इसकी सबसे बेस्ट पॉइंट है। बस यही बात समझनी कि ऊपर के, अब आप सोचेंगे एक बार स्प्रे कर दी फिर ऊपर की तरफ नहीं बढ़ेगा, नीचे कितना बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं होता। ये साथ से कोई भी दवाई होती है उसका एक टाइमिंग होती है, किसी रिजल्ट भी, जैसे हम कोई भी तेले की स्प्रे कर रहे हैं तो उसका एक टाइम होता है। अगर हम एक बढ़िया कंपनी के टाटा के ले रहे हैं तो तीस से चालीस दिन रिजल्ट दिखाए, अगर हम थोड़ी सी डाउन कंपनी के ले रहे हैं तो पंद्रह से बीस दिन रिजल्ट है। वैसा ही होता है चमत्कार दवाई सिर्फ बारह तेरह दिन हाईएस्ट है, इससे ज़्यादा रिजल्ट नहीं दिखाते। बारह तेरह दिन में ये नीचे का फाल कंट्रोल कर लेता है। ये जब फाल कंट्रोल हो जाता है तो ये ऊपर की तरफ बढ़ने लग जाता है और ऊपर की तरफ नीचे का फाल कंट्रोल हो गया तो वो ऊपर की तरफ जो फाल नया उठाता है वो अपने आप कंट्रोल करने लग जाता है। ऐसा नहीं कि हमने एक बार स्प्रे कर दी, पंद्रह दिन में रिजल्ट आ गया, पंद्रह दिन बाद हमको दूसरी बार करनी है, ऐसा नहीं है। दूसरी बार नहीं करना, सिर्फ एक बार ही करना है। एक बार में आपको खतरनाक रिजल्ट मिलेगा। ऐसा नहीं करें, ऐसा अगर आपको फिर भी समझ नहीं है तो आप ऐसा कीजिए, आपने दस बीघा अगर बीज रखा है तो सिर्फ दो बीघों में इसका रिजल्ट देखिए।
ये बात विशेष ध्यान होना चाहिए, दोनों जो दस बीघा आपने नरमा लगाया, जो दो बीघा में आप ट्राई कर रहे हैं वो दूसरी वेराइटी, दूसरी जो नरमा है उसके बराबर का ही हो, बराबर की ज़मीन हो। फिर रिजल्ट देखिए आपको प्रति जहाँ पर ये आपको बचे जो आठ बीघे बच जाएंगे, ये दो बीघे में आपने spray किया, जो आठ बीघे बच गए, जो आपके आठ बीघे मान लीजिए आठ क्विंटल झाड़ देंगे तो ये आपका दो क्विंटल प्लस देगा रिजल्ट। दो क्विंटल इसलिए प्लस देगा क्योंकि ये साइड की तरफ ज़्यादा बढ़ के ये फाड़ कंट्रोल कर रहा है, और दूसरा जो फाड़ ये बीच में भी था, कहीं फाड़ ये घेर दे रहा था, उसको भी रोकेगा। ऐसा नहीं कहता कि इस फाड़ नरमे ने जो सौ के सौ टिंडे उठाए सौ कंट्रोल कर लेगा, सौ फुलगेटी उठाए कंट्रोल, नहीं, बाकी उधर से मुकाबले ठीक कंट्रोल करेगा। एक बात विशेष रूप से ध्यान रखिए, ये वैज्ञानिकों ने भी कहा है जो खेती है, उन्होंने कहा कि कभी भी नरमे की सौ परसेंट फाड़ कभी कंट्रोल नहीं हो सकता, पर हो सकता है इतना है कि ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतना कंट्रोल करे। आप पचास भी अगर कंट्रोल कर लेते हैं ना, बहुत ज़्यादा होता है। तो इसी बात का विषय देना का यही चमत्कार दवाई का एक बेस्ट बेनिफिट है कि ये फाड़ कंट्रोल। अब चमत्कार दवाई हाइट भी कई जगह क्या होता है, नरमों में कहते हैं ना नरमा ज़्यादा बढ़ गया, बढ़वार कर गया है तो हाइट रोकनी है, तो उसके लिए भी चमत्कार कहते हैं। तो चमत्कार कई जगह पर काम करता है। चमत्कार वैसे हाइट रोकने में करता है, दूसरा काम करता है हाइट रोक कर नीचे की तरफ पूरे पोषक देते हैं, क्योंकि जो ऊपर की तरफ उसकी ताकत लग रही थी पौधे की बढ़ने की, वो अब नीचे की तरफ लगेगी उसके विकास करने की और उसका जो फॉल्ट है उसका कंट्रोल करने की। यही एक मैंने जो एक ख़राब सा चित्र बनाया, इसके द्वारा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि किस तरह से आप एक चमत्कार दवाई का, जो कि थोड़ी सी ज़्यादा महंगी नहीं आती, एक थोड़े से खर्चे से आप एक बेस्ट रिजल्ट पा सकते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगे, और कोई भी सवाल हो फिर भी तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर जिन लोग किसान भाई ने इसका इस्तेमाल किया और अच्छा रिजल्ट लिए हैं तो प्लीज़ इस कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट करें ताकि लोगों को भी पता लग पाए कि हाँ इसका रिजल्ट मिला है। मैं बताऊं, मैंने खुद ने इसका रिजल्ट लिया था, मैं इसके पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं, तो इसलिए मैंने दोबारा वीडियो बनाई है ताकि लोग किसान भाई समझ सकें। अभी वैसे मैं बात करूं तो अभी इसकी बिजाई का ही समय चल रहा है नरमे का, तो अभी तो काफ़ी टाइम पड़ा है इस दवाई का यूज़ करने में, बट सही टाइम पे बताया लोग यूज़ कर पाएंगे। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगे, कोई भी सवाल कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।